नमस्कार, मैं नेहा द्विवेदी और आप देख रहे हैं Asia News India. मां भवानी क्लब काली समिति रॉक गार्डन कॉन्क रोड ranchi के भव्य पूजा पंडाल का उद्घाटन आज भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सह राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश के द्वारा किया गया। साथ ही भाजपा प्रदेश प्रमुख ने पंडाल के मुख्य आकर्षण मां काली का स्वचलित मूर्ति का अनावरण भी किया। इस अवसर पर प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि मां भवानी क्लब का पंडाल वोकल फॉर लोकल का एक अनोखा उदाहरण है। कोरोना महामारी के बाद इस साल कांके रोड स्थित मां भवानी क्लब द्वारा मां काली का भव्य पूजन का आयोजन किया जा रहा है। मां भवानी क्लब काली पूजा समिति के अध्यक्ष बलराम सिंह ने बताया कि मां भवानी क्लब 20 सालों से मां काली का पूजा का आयोजन कर रही है। ranchi में सबसे भव्य काली पूजा होता है। इसके 110 सदस्य मां भवानी क्लब के द्वारा आयोजित पूजा को सफल कराने में लगे हुए हैं। इसका मुख्य आकर्षण भव्य पंडाल, लाइटिंग, एफिल टावर, चलंत मूर्ति है। 26 अक्टूबर 3100 महिलाओं के द्वारा संध्या में गंगा का महाआरती कार्यक्रम एवं भोग वितरण होगा। इसके मुख्य अतिथि भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी होंगे। 28 अक्टूबर को 3 बजे भव्य शोभा यात्रा के साथ प्रतिमा का विसर्जन किया जाएगा। विसर्जन शोभा यात्रा का मुख्य आकर्षण छह तरह के बैंड पार्टी और हजारों लोगों के द्वारा ये यात्रा निकाली जाएगी। इस मौके पर मुख्य रूप से राष्ट्रीय मंत्री सह महापौर आशा लकड़ा, झारखंड प्रदेश के मंत्री श्री सुबोध सिंह गुड्डू, प्रदेश कार्य समिति सदस्य कृपा शंकर सिंह, माया सिंह सिसोदिया, शोभा यादव, संजय जायसवाल, गुणानंद महतो, ranchi महानगर अध्यक्ष के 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 गुप्ता, महापौर संजीव विजयवर्गीय, महामंत्री वरुण साहू, मां भवानी क्लब के उपाध्यक्ष विश्वजीत कुमार सिंह, उपाध्यक्ष राम लगन राम, उमेश सिंह, सचिव लालू मिंज, उप उप सचिव राकेश पांडे, उपाध्यक्ष रविंद्र चौबे, उपाध्यक्ष नागेंद्र यादव, उपाध्यक्ष विकास रवि, उपाध्यक्ष महेश सिंह जो कि कोषाध्यक्ष और अरविंद प्रसाद गुप्ता जो कि सह कोषाध्यक्ष हैं। भाजपा महानगर के पदाधिकारी, मंडल अध्यक्ष, पदाधिकारी गण के साथ हजारों श्रद्धालुगण मौजूद रहे। फिलहाल के लिए बस इतना ही। बने रहिए हमारे साथ आपके अपने चैनल Asia News India पे for latest update. Thank you.